तो दोस्तों यहाँ पे accenture की तरफ से बहुत ही अच्छी हायरिंग निकली है और आप जाकर के अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि कौन-कौन एलिजिबल है और दोस्तों ये वीडियो आप पूरी देखिएगा तभी आपको पता चलेगा कि कौन-कौन यहाँ पे एलिजिबल होने वाला है। और अगर आपको ऐसी ही वीडियोस देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बहुत सारी हायरिंग दोस्तों यहाँ पे निकलती रहती है। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ तो उसके बाद में आप तो दोस्तों यहाँ पे आप जैसे देखेंगे दोस्तों direct hiring associate software engineer की Direct Hiring होने वाली है। अब दोस्तों यहाँ पे जब व्यू डिस्क्रिप्शन करेंगे तो कौन-कौन यहाँ पे एलिजिबल होने वाला है उसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। All stream branches of B, B Tech, M E, M Tech, M C और M S C, C S, I T only from 19, 20 and 21 year of pass out eligible होने वाले हैं। और कोई भी दोस्तों यहाँ पे एक्टिव बैकलॉग नहीं होना चाहिए ड्यूरिंग एप्लीकेशन और 1 year of gap in education allowed है, ठीक है, maximum 1 year of gap होना चाहिए। और candidate should not have more than 11 month of experience, ठीक है, और 11 मंथ ऑफ एक्सपीरियंस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। Candidate should not have more than 11 of experience, 11 month of experience. Student should have Indian citizen होना चाहिए, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे अगर हम लोग एप्लीकेशन डेवलपमेंट एसोसिएट की बात करें तो इसमें क्या-क्या चीज़ें होने वाली हैं, जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आपको build, test, assemble and configure application using business requirement जो होगा उसके हिसाब से दोस्तों आपको यहाँ पे टेस्टिंग, बिल्डिंग, यहाँ पे आपको कोडिंग वगैरह लिखनी होगी। और deliver code to time and quality expectation and participate in peer reviews, take ownership of the successful completion of the solution. तो दोस्तों यहाँ पे ये हायरिंग है, बहुत ही अच्छी हायरिंग है। दोस्तों यहाँ पे अगर आप एलिजिबल हैं तो आप जरूर जाकर के अप्लाई करिए। यहाँ पे क्लोज करते हैं और दोस्तों यहाँ पे जो है आप सारी डिटेल्स यहाँ पे फिल कर लीजिएगा वन बाय वन, सारी आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों बहुत ही अच्छी हायरिंग निकली है, जरूर जाके अप्लाई करिए। अगर दोस्तों आपको ऐसी हायरिंग देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।